नमस्कार दोस्तों, आज के इस video में मैं बताऊंगा आपको कि आप अपने आधार को biomatric lock और unlock किस तरीके से कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका biomatric unlock रहेगा आधार का तो हो सकता है कि कोई आपके साथ ज़बरदस्ती कर या तो फिर जो है किसी और तरीके से आपके aadhaar card से सिम लेकर उसे गलत यूज कर सकता है। और अगर आपके आधार में biomatric lock लगा होगा तो होगा क्या कि अगर कोई आपके साथ ज़बरदस्ती कर सिम लेना भी चाहेगा आपका फिंगरप्रिंट लेकर, तो होगा क्या कि आपका फिंगरप्रिंट वहां पर काम नहीं करेगा जब तक आपके मोबाइल से OTP verify ना हो जाए। तो आप वहां पर क्या है बोल सकते हैं कि ये पता नहीं क्यों हो रहा है मेरे साथ ऐसा, मेरा फिंगरप्रिंट क्यों मैच नहीं कर रहा है। तो चलिए दोस्तों, इसके लिए जो है मैंने पहले एक वीडियो बना के रखा है how to get digital Aadhaar, तो आप उस वीडियो में देख कर जान सकते हैं कि एम aadhaar ऐप में किस तरीके से आप अपना डिजिटल आधार बना सकते हैं। तो ये काम करेगा बेसिकली यही एम aadhaar ऐप पर ही। तो मैंने जैसे कि इसे ओपन कर लिया है, अब यहाँ पर मैं जो है इसे पासवर्ड डाल देता हूँ। तो चलिए मैंने पासवर्ड डाल दिया, ये ओपन हो गया। अब मैं aadhaar card पे भी जो है क्लिक करके यहाँ पर पासवर्ड डाल देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर ऊपर 3 डॉट दिख रहा है। इस 3 डॉट पे जाने के बाद आपको यहाँ पर सबसे फर्स्ट वाला जो ऑप्शन मिल रहा है biomatric सेटिंग्स, तो इस पर हमको जाना है। अब देखिए enable biometric lock, biometric will be locked if checked. तो अभी मेरा जो है biomatric वो लॉक नहीं है, तो जब मैं यहाँ पर चेक कर दूंगा तो ये लॉक हो जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर इसे लॉक कर दिया। अब होगा क्या कि मैं जब तक खुद नहीं चाहूँगा तब तक मेरा फिंगरप्रिंट जो है से आधार वेरीफाई नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों आप भी ये करके रखिए, क्योंकि ये आपके सिक्योरिटी रीजंस के लिए बहुत ज़रूरी है। आशा रखता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलिए। और अगर आप कभी भी इसे unlock करना चाहते हैं तो सेम वही जगह जाके आप उसे unlock भी कर सकते हैं।